नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज सबसे बड़ा मुद्दा जो हिमाचल प्रदेश का है, क्लास थ्री भर्तियों का, उसके बारे में पूरी बात करेंगे। तो हिमाचल प्रदेश की क्लास थ्री की भर्तियाँ कहाँ लटकी पड़ी हैं? तो आपको पता है कि जैसे अप्रैल, तेरह अप्रैल की जो कैबिनेट की बैठक हुई थी, उसमें अनुबंध जो नियम थे उनमें संशोधन करने की बात की गई थी। तो उसमें अभी तक संशोधन नहीं हो पाया है और अनुबंध नियमों में संशोधन के निर्णय से प्रक्रिया रुकी है और इंतज़ार में सभी भर्ती एजेंसियाँ हैं। तो हिमाचल में राज्य सरकार के स्तर पर एक फैसला ना होने से कई नौकरियों की प्रक्रिया रुक गई है। यह स्थिति अप्रैल 2023 से बाद अब तक नहीं बनी हुई है। इसकी मुख्य वजह जो है तेरह अप्रैल की कैबिनेट की बैठक से अनुबंध नियमों पर हुआ एक फैसला है। यह फैसला अब तक ना लागू किया जा रहा है और ना ही इसके निरस्त किया जा रहा है। फाइल अब भी तक कोई निर्णय नहीं होने से भर्ती एजेंसी भी सिर्फ इंतज़ार कर रही है। राज्य में सत्ता परिवर्तन के बाद कांग्रेस सरकार की कैबिनेट ने तेरह अप्रैल की बैठक में यह फैसला लिया था कि अनुबंध भर्ती के नियमों में बदलाव किया जाएगा। यह बदलाव अनुबंध की अवधि और अनुबंध के वेतन को लेकर था। लगभग तीन महीने प्रक्रिया के बाद यह फाइल तैयार हुई। कार्मिक विभाग ने इस फैसले को लागू करने के लिए लोक सेवा आयोग, विधि विभाग और वित्त विभाग से भी अनुमति ली, लेकिन राज्य सरकार ने आखिरी वक्त पर इसे होल्ड कर दिया और फिर ये निर्देश आए अनुबंध के वर्तमान नियमों को ही जारी रखा जाएगा और लेकिन इस बारे में कोई लिखित निर्देश अभी तक जारी नहीं किए गए हैं। भर्ती के लिए विज्ञापन नहीं आ रहे हैं। मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना ने बताया कि यह मामला राज्य सरकार के ध्यान में है। मुख्यमंत्री के साथ इस मामले में चर्चा हुई। कुछ औपचारिकताएं पूरी करने के बाद जल्द अंतिम निर्णय लिया जाएगा, लेकिन अभी तक कोई भी निर्णय देखने को नहीं मिल रहा है।